नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी ने आठ पदों के लिए निकाला विज्ञापन। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इंटरमीडिएट स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का विज्ञापन जारी कर दिया है। आठ पदों के लिए निकाले गए इस विज्ञापन में पॉलिटेक्निक, महापॉलिटेक्निक, श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग आदि में निम्न वर्गीय लिपिकों की नियुक्ति होगी। इसके लिए कंप्यूटर ज्ञान और कंप्यूटर में हिंदी टंकन आहारता होनी चाहिए। बता दें, ऑनलाइन माध्यम से आवेदन 20 अक्टूबर से 19 नवंबर तक भरे जा सकते हैं। वहीं Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने 28 सितंबर को Ranchi में आयोजित डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 को रद्द कर दिया है। यह परीक्षा ऑनलाइन मोड में शिवा इन्फोटेक Ranchi लेने वाली थी। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने तकनीकी खामियाँ को देखते हुए इस परीक्षा को रद्द करने की घोषणा की है। आयोग के द्वारा जारी सूचना के अनुसार संबंधित अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा की तिथि पुनः जल्द ही प्रकाशित की जाएगी। केंद्र सरकार के आर्थिक सहयोग से Jharkhand होगा नक्सल मुक्त। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा आयोजित Jharkhand सहित नक्सल प्रभावित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की गई। इसमें Jharkhand के Cm Hemant सोरेन भी शामिल हुए। इस दौरान हेमंत सोरेन ने कहा है कि Jharkhand में उग्रवाद की समस्या में कमी आई है, लेकिन इसकी पुनरावृत्ति न हो, इसके लिए केंद्रीय अर्धसैनिक बलों की प्रतिनियुक्ति जारी रखने की जरूरत है। राज्य में प्रतिनियुक्त आईजी सीआरपीएफ का कार्यकाल कम से कम तीन वर्ष रखा जाए ताकि नक्सल अभियान में निरंतरता बनी रहे। बता दें कि इस बैठक में छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, यूपी व पश्चिम बंगाल राज्य भी शामिल हुए। बताया गया कि बैठक में सीएम के अलावा राज्य के वरीय आला अधिकारी भी हिस्सा लिए। बैठक में कहा गया है कि उग्रवाद की समस्या की पुनरावृत्ति न हो, इसके लिए आवश्यक है कि इन क्षेत्रों में विकासोन्मुखी योजनाएं व्यापक पैमाने पर चलाई जाए, जिसके लिए राज्य को संसाधन की आवश्यकता पड़ेगी। बाबूलाल मरांडी ने कहा, आदिवासियों का नाम मिट्टी में मिला दिया। Jharkhand की राजनीति में आरोप प्रत्यारोप का तौर तरीका बदल रहा है। इस पर फिल्मी डायलॉग का लेप चढ़ने लगा है, शायद इस वजह से भी कि लोगों को बात समझाने में आसानी हो सके। आपको याद होगा कि मशहूर फिल्म शोले में जय और वीरू से मात खाकर लौटे तीन डकैतों को इनामी गब्बर सिंह ने कहा था कि ये तीन गब्बर सिंह का नाम पूरा मिट्टी में मिला दिए। इसी डायलॉग को एक्स हैंडल पर ट्विटर कर बाबूलाल मरांडी ने सीएम के खिलाफ इस्तेमाल किया है। बाबूलाल मरांडी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर लिखा कि आपने तो अपनी काली करतूतों से हम आदिवासियों के नाम को मिट्टी में मिलाने का काम किया है। बाबूलाल मरांडी ने आरोप लगाया है कि जमीन घोटाला में ईडी के सामने हेमंत सोरेन के सारे हथकंडे विफल होते जा रहे हैं।
पेसा कानून लागू करने के लिए कांग्रेस ने निकाली अधिकार यात्रा। राज्य में पेसा एक्ट को उसके मूल रूप में शामिल करने की मांग को लेकर कांग्रेस ने पेसा अधिकार यात्रा निकाली है। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने सरकार से पेसा कानून को मूल रूप में लागू करने की मांग की है। इस दौरान यात्रा Ranchi के मोराबादी मैदान से होकर कोकर धरती आपा बिरसा मुंडा के समाधि स्थल तक निकाली गई। इस अधिकार यात्रा में प्रदेश कांग्रेस प्रभारी सह राष्ट्रीय महासचिव अविनाश पांडे, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख, विधायक शिल्पी नेहा तिर्की सहित बड़ी संख्या में कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता भी शामिल हुए। Cm Hemant की याचिका पर अब 11 अक्टूबर को होगी सुनवाई। लैंड स्कैम मामले में ईडी के समन के खिलाफ हाई कोर्ट में दायर Cm Hemant सोरेन की याचिका पर अब 11 अक्टूबर को सुनवाई होगी। शुक्रवार को पिटीशन की मेंशनिंग हो गई थी, लेकिन मुख्य न्यायाधीश संजय कुमार मिश्र की अदालत में पिटीशन में डिफेक्ट का मामला उठा। इस पर मुख्य न्यायाधीश ने हेमंत सोरेन के अधिवक्ता को कहा कि डिफेक्ट ठीक करके लाए। यह कहते हुए अदालत ने 11 अक्टूबर को सुनवाई की अगली तारीख तय कर दी है। हेमंत सोरेन की तरफ से अधिवक्ता पीयूष चित्रेश कोर्ट में मौजूद थे। एक सौ छप्पन सभाएं कर शौर्य जागरण रथ यात्रा पहुंचेगी Ranchi. विश्व हिंदू परिषद की युवा इकाई बजरंग दल के द्वारा चलाई जा रही देशव्यापी शौर्य जागरण यात्रा के तहत Jharkhand की चार दिशाओं खूंटी, चतरा, पलामू और dumka से निकलकर शौर्य जागरण यात्रा सफलतापूर्वक एक सौ छप्पन सभाएं करते हुए Ranchi के श्री जगन्नाथ मैदान धुरवा पहुंच रही है। आठ अक्टूबर दिन रविवार को वहां धर्म सभा का आयोजन किया जा रहा है। इस सभा में समस्त हिंदू समाज को आमंत्रित किया गया है। इसमें संत महंत के अलावा अलग अलग हिंदू संगठन और Jharkhand प्रांत के सभी जिला से लोग आ रहे हैं। इस सभा में संत महंत एवं अखिल भारतीय अधिकारियों द्वारा सभा को संबोधित किया जाएगा। पंद्रह हजार रिश्वत लेते राजस्व कर्मचारी गिरफ्तार। Jharkhand के चतरा जिले के हंटरगंज में एसीबी हजारीबाग की टीम ने शुक्रवार को पंद्रह हजार रुपये रिश्वत लेते राजस्व कर्मचारी विपिन कुमार चौबे को गिरफ्तार कर लिया है। दाखिल खारिज करने के एवज में राजस्व कर्मचारी पच्चीस हजार रुपये घूस मांग रहा था। पीड़ित लोकेश ने रिश्वत देने की जगह एसीबी से इसकी शिकायत की। शिकायत दर्ज कराने के बाद एसीबी हजारीबाग की टीम ने अपने स्तर से मामले की जांच की। जांच में ये मामला सही पाया गया। इसके बाद जाल बिछाकर राजस्व कर्मचारी विपिन कुमार चौबे को गिरफ्तार कर लिया गया। एसीबी डीएसपी विमलेश त्रिपाठी की टीम ने कार्रवाई को अंजाम दिया है। गिरफ्तार कर्मचारी को एसीबी की टीम अपने साथ हजारीबाग ले गई है।
हजारीबाग में पंचानवे प्रतिशत किशोरी शादी बाद भी चाहती हैं पढ़ना। हजारीबाग जिले में पंचानवे प्रतिशत किशोरी शादी के बाद भी पढ़कर शिक्षित होना चाहती है। एक संस्था की ओर से की गई सर्वे के बाद जारी रिपोर्ट में यह जानकारी सामने आया है। बता दें, संस्था ने 2023 में समुदाय स्तर पर किशोर किशोरियों के मुद्दों को समझने का प्रयास किया। वहीं समाज में लैंगिक न्याय एवं समानता को बढ़ावा देने के लिए जागरूकता अभियान चलाया है। सर्वे रिपोर्ट आने के बाद 4 अक्टूबर को शहर के होटल एके इंटरनेशनल सभागार हॉल में परिचर्चा का आयोजन हुआ। परिचर्चा में हजारीबाग के टाटीझरिया एवं कटकमदाग प्रखंड का सर्वे रिपोर्ट में बताया गया है कि किशोर किशोरियों की करियर संबंधित आकांक्षाएं, माता पिता के सहयोग, अंतरपीढ़ी संवाद, हिंसा, स्वास्थ्य सेवा जैसे मुद्दों पर बातचीत कर रिपोर्ट तैयार हुआ है। दुर्गा पूजा से पहले वित्त रहित स्कूलों कॉलेजों को मिलेगा अनुदान। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव ने शुक्रवार को वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के प्रतिनिधिमंडल को कहा है कि अनुदान की राशि 4 सितंबर को ही जिलों को भेज दी गई है। उन्होंने कहा कि जिन जिलों में जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा अनुदान की राशि अभी तक स्कूलों एवं कॉलेजों के खाते में हस्तांतरित नहीं की गई है, उन्हें जल्द ही राशि हस्तांतरित कर 17 अक्टूबर को होने वाली बैठक में रिपोर्ट लेकर आने को कहा है। साथ ही साक्षरता विभाग के सचिव ने यह भी कहा है कि मौके पर ही संस्थाओं की ग्रेडिंग के लिए फाइल बढ़ाने के निर्देश विभागीय अधिकारियों को दिए ताकि संस्थानों का अनुदान बढ़ाया जा सके। इससे पहले प्रतिनिधिमंडल ने कहा है कि तत्कालीन मंत्री ने अनुदान की राशि चौगुना करने के प्रस्ताव पर अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी थी, लेकिन ग्रेडिंग के नाम पर संचिका लंबित रखी गई है। पतरातू में जल्द शुरू होगा बिजली उत्पादन। Jharkhand बिजली वितरण निगम और एनटीपीसी की ज्वाइंट वेंचर कंपनी पतरातू विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड से जल्द बिजली का उत्पादन आरंभ हो जाएगा। अगले साल से इसकी एक यूनिट से उत्पादन होने लगेगा। शुक्रवार को तेनुघाट ताप विद्युत स्टेशन से 400 केवी लाइन पर स्टार्टअप मिलना आरंभ हो गया है। मानव तस्करी मामले पर Jharkhand हाईकोर्ट गंभीर। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस एस एन प्रसाद व जस्टिस नवनीत कुमार की खंडपीठ में साहेबगंज में मानव तस्करी के आरोपित कुलदेव शाह की जमानत पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने साहेबगंज एसपी एवं अनुसंधानकर्ता की कार्यशैली पर नाराजगी जताई। कोर्ट ने मौखिक रूप से कहा है कि मामले की जांच सही दिशा में नहीं की जा रही है, निर्दोष को क्यों फंसाया जा रहा है। अदालत ने अनुसंधानकर्ता को बदलने का निर्देश दिया। शुक्रवार को सुनवाई के दौरान साहेबगंज एसपी नौशाद आलम और अनुसंधानकर्ता अदालत में उपस्थित हुए थे। इससे पहले अदालत को बताया गया कि अनुसंधानकर्ता ने गुमशुदा बच्चे के भाई बिशुन देव हांसदा की पिटाई की है।
सहायक आचार्य के छब्बीस हजार एक पदों पर आवेदन शुरू। राज्य सरकार के प्रारंभिक विद्यालयों में सहायक आचार्य के छब्बीस हजार एक पदों पर नियुक्ति के लिए दोबारा आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। पूर्व में Jharkhand उच्च न्यायालय के रोक के आदेश पर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने आवेदन प्रक्रिया अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर दी थी। अब कोर्ट द्वारा रोक हटाए जाने के बाद आयोग ने दोबारा आवेदन प्रक्रिया शुरू करते हुए शुक्रवार को कार्यक्रम जारी कर दिया है। इसके तहत अभ्यर्थी 7 अक्टूबर से 22 अक्टूबर मध्य रात्रि तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। वहीं परीक्षा का शुल्क भुगतान 24 अक्टूबर तक था फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड 26 अक्टूबर तक होगा। हवलदार पर पाँच करोड़ की संपत्ति बनाने का आरोप। गरीबों का अनाज उठाने व मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के तहत 10 लाख का ऋण लेकर गाय शेड का निर्माण करने के मामले में विभाग हवलदार सरगुन हरिजन व उसके बेटे मुकेश दास द्वारा उठाए गए लाभ की जांच कर रहा है। अभी विभाग किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सका था कि सुमन स्वर्णकार नामक महिला ने महिला आयोग की सदस्य ममता देवी से शिकायत करने के बाद दोनों पर आय से अधिक की संपत्ति अर्जित करने का दावा करते हुए ईडी से जांच की मांग की है। महिला ने दिल्ली से लेकर राज्य के अधिकारियों को इसका आवेदन भेजा है। साहेबगंज के बरहेट में डायरिया का प्रकोप। बरहेट प्रखंड की कुसमा संताली पंचायत के केतके टोला में डायरिया फैलने से तीन लोगों की मौत हो गई। मृतकों में पचास वर्षीय बाबी मैसा पहाड़िया, उसकी बहन पैंसठ वर्षीय सोनी पहाड़ीन एवं बीस वर्षीय सूरजी पहाड़ीन शामिल हैं। शुक्रवार की सुबह मुखिया देव सोरेन व पंचायत समिति सदस्य खगेंद्र शाह को इसकी जानकारी मिली। दोनों ने गांव में जाकर मामले की जानकारी ली और प्रशासनिक अधिकारियों के साथ साथ स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को मामले की सूचना दी। उसके बाद बीडीओ सोमनाथ बनर्जी व प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर Hemant मुर्मू गांव में पहुंचे और मामले की जांच की। गोड्डा के दो मजदूर लापता, पचास फंसे, उत्तरी सिक्किम मामला। उत्तरी सिक्किम में बादल फटने से लहोनक झील और तीस्ता नदी में आई बाढ़ में सैकड़ों लोग लापता हैं। इसमें गोड्डा के दो मजदूर मंसूर अंसारी व अनारुल अंसारी भी शामिल हैं। वहीं जिले के पचास से अधिक मजदूर चारों तरफ फैले मलबे के चलते जहां तहां फंसे हुए हैं। सभी मजदूर मुफस्सिल थाना क्षेत्र के रानीडीह गांव के रहने वाले हैं। बता दें, सिक्किम में फंसे मजदूरों ने वीडियो संदेश भेजकर जान माल की रक्षा की गुहार लगाई है। स्वजनों ने बताया है कि दो माह पहले यहां से पचास से साठ मजदूर सड़क निर्माण कंपनी में काम करने सिक्किम गए थे। स्वजनों के अनुसार मंगलवार को वहां बादल फटने से आई बाढ़ में आधी रात को दोनों मजदूर घर के साथ बह गए हैं।
एशियन गेम्स में भारत का मान बढ़ाने वाले को सीएम ने दी बधाई। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने एशियन गेम्स में जीत के लिए टीम इंडिया को बधाई दी है। ट्वीट कर उन्होंने कहा, एशियन गेम्स 2023 के पुरुष हॉकी फाइनल में शानदार जीत के लिए टीम इंडिया को अनेकों अनेक बधाई, शुभकामनाएँ और जोहार। एशियन गेम्स 2023 में खेले जा रहे विभिन्न खेलों में भारतीय टीम ने बेहतरीन प्रदर्शन कर देश का मान बढ़ाया है। आप सभी को उज्जवल भविष्य की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएँ। सभी पंचायत में लगेंगे 10-10 चापानल, मिथिलेश ठाकुर। Jharkhand के पेयजल मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि आगामी गर्मी में ग्रामीणों को पानी की दिक्कत नहीं होगी। पेयजल समस्या के निदान के लिए राज्य की तैंतालीस सौ इक्यावन ग्राम पंचायतों में 10-10 चापाकल यानी कुल तैंतालीस हज़ार पाँच सौ दस चापाकल लगाए जाएंगे। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के इस प्रस्ताव पर कैबिनेट की बैठक में मुहर लग गई है। इस योजना में कुल चार अरब तिरसठ करोड़ बासठ लाख चौवन हज़ार छः सौ छब्बीस रुपये खर्च होगा। इस योजना से राज्य के लोगों को पेयजल की समस्या से निजात मिलेगी। नक्सलियों से मुठभेड़ में मारा गया चमरा दा। Jharkhand के कोल्हान प्रमंडल में आतंक का पर्याय बने कुख्यात माओवादी नक्सली चमरा दा सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में मारा गया है। उसे कोल्हान रिजर्व वन क्षेत्र के रेला पराल के जंगल में सुरक्षा बलों और भाकपा माओवादियों के बीच बीते दिनों भीषण मुठभेड़ में मारा गया था, लेकिन इसका खुलासा अब किया गया है। जब मुठभेड़ की घटना हुई थी उस समय पुलिस ने दावा किया था कि मुठभेड़ में कुछ नक्सली मारे गए हैं, लेकिन शव की बरामदगी नहीं होने तथा अन्य जानकारी नहीं मिलने की वजह से पुलिस इसका खुलासा नहीं कर पाई थी। अब पुलिस को खुफिया जानकारी मिली है कि वह नक्सली मुठभेड़ में मारा गया है। Ranchi में केंद्रीय शांति समिति की बैठक। राजधानी Ranchi में आगामी त्योहारों को लेकर केंद्रीय शांति समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक में दुर्गा पूजा सहित आगामी सभी पर्व त्योहारों को आपसी भाईचारे के साथ मनाने का निर्णय लिया गया। बता दें, शांति समिति की बैठक में Ranchi डीसी और एसएसपी के सामने पूजा समिति के पदाधिकारियों ने दुर्गा पूजा के दौरान बेहतर व्यवस्था को लेकर अपनी अपनी बातें रखी। समिति के सदस्यों के द्वारा Ranchi डीसी से आग्रह किया गया है कि षष्ठी के पहले पूजा पंडाल के आसपास की साफ सफाई, पानी की व्यवस्था, बिजली आपूर्ति और सुरक्षा के लिए विशेष कर महिला पुलिसकर्मियों की प्रतिनियुक्ति की व्यवस्था मुकम्मल की जाए। राहुल गांधी की रावण से तुलना का विरोध। बीजेपी द्वारा सोशल मीडिया पर राहुल गांधी को रावण बताए जाने के खिलाफ Jharkhand कांग्रेस ने शुक्रवार को राजभवन तक विरोध मार्च निकाला। पार्टी के प्रदेश मुख्यालय से राजभवन तक निकाले गए विरोध मार्च में प्रदेश कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे, प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय, मंत्री बादल पत्रलेख, महिला कांग्रेस की वर्तमान अध्यक्ष गुंजन सिंह, पूर्व अध्यक्ष आभा सिन्हा, ग्रामीण Ranchi अध्यक्ष राकेश किरण खलखो समेत बड़ी संख्या में कांग्रेस नेता और कार्यकर्ता शामिल हुए। धन्यवाद।